Hello guys, welcome back to Gyanvarsha. आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे autoimmune disease के बारे में, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे HASHIMOTO DISEASE के बारे में। ठीक है, ये वीडियो स्पेसिफिकली आपके csir net, gate, DBT, ICMR इन सब एग्जाम्स के लिए है और हम लोग एक एक करके सारी डिसीज़ देखेंगे। आज जो हम लोग देखेंगे वो देखेंगे हम लोग HASHIMOTO DISEASE के बारे में। तो देखो, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपको पूरे अच्छे से चीज़ें समझाना, पूरा को रिलेट करके मैं समझाऊंगी। बस जैसे जैसे मैं बताती जा रही हूँ वैसे वैसे अच्छे से सुनते जाओ, ठीक है। तो देखो ये क्या है, यहाँ पर मैंने आपका बनाया हुआ है। देखो ये रीज़न है आपका हाइपोथैलेमस का, हाइपोथैलेमस, ठीक है। ये रीज़न क्या है, हाइपोथैलेमस का। और ये जो नीचे रीज़न है ये है पिट्यूटरी का, ठीक है। हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी, हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी आपको कहाँ देखने के लिए मिलेंगे, ब्रेन में। कहाँ रीजन में मिल दिखते हैं देख, देखने के लिए, ब्रेन में, ठीक है। अब देखना, अब पिट्यूटरी में भी आप देख रहे हो दो लोब हैं। तो देखो ये जो लोब है इसे बोलते हैं पोस्टीरियर पिट्यूटरी। ये जो रीजन है ये क्या है, पोस्टीरियर। और जबकि ये जो साइड है ये क्या है, एंटीरियर पिट्यूटरी, एंटीरियर पिट्यूटरी, ठीक है। सुनो बच्चों, बहुत इजी वे में मैं समझाऊंगी, याद कराना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बस आप जैसे जैसे मैं करा रही हूँ वैसे वैसे ध्यान से सुनो। अब देखो क्या होता है, ये न्यूरोसिक्रेटिंग सेल्स हैं, क्या है मैं लिख दे रही हूँ यहाँ पर, न्यूरो सिक्रेटिंग सेल्स। देखो जितना ज़रूरी है मैं उतना ही बता रही हूँ, बताने के लिए बहुत कुछ बता सकते हो आप, क्योंकि एनिमल फिजियोलॉजी में आता है बात, तो बहुत कुछ बता सकते हो, लेकिन जितना ज़रूरी है हम उतना ही पढ़ेंगे। तो न्यूरोसिक्रेटिंग सेल्स क्या करते हैं, हार्मोन को रिलीज करते हैं। और ये हार्मोन जो है ये आपका पोर्टल वीन है, अगर आपको याद हो, हाइपोफिजियल पोर्टल वेन, ठीक है। ये इसमें रिलीज करेंगे, ब्लड आया, ब्लड से क्या हुआ, हाइपर हाइपोफिजियल पोर्टल वेन बना, ठीक है। ये हार्मोन यहाँ आ गया और ये हार्मोन जो है ये किसके किसको देता है, एंटीरियर पिट्यूटरी को ये हार्मोन चला जाता है। अच्छा, न्यूरोसिक्रेटिंग सेल्स कौन सा हार्मोन रिलीज करते हैं, टी आर एच। तो हार्मोन रिलीज करते हैं T I T R H. T R H क्या है, thyroid releasing hormone, thyroid releasing. मैं सब याद हो जाएगा, तुम लोग चिंता मत करो, मैं हूँ, बस जैसे जैसे मैं करा रही हूँ वैसे वैसे करो। देखो न्यूरोसिक्रेटिंग सेल ने क्या रिलीज किया, T R H, thyroid releasing hormone, ठीक है। हाइपोथैलेमस से क्या रिलीज होके आया, टी आर एच। अब हाइपोथैलेमस से टी आर एच रिलीज हुआ। अब इस टी आर एच के जो है रिसेप्टर कहाँ प्रेजेंट है, इस टी आर एच के रिसेप्टर देखो, इस एंटीरियर पिट्यूटरी पे इसके रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं। एंटीरियर पिट्यूटरी पे क्या होते हैं, थायराइड रिलीजिंग हार्मोन के रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं। जैसे ही टी आर एच बाइंड करेगा अपने रिसेप्टर से, तो एंटीरियर पिट्यूटरी एक हार्मोन को रिलीज करेगा। एंटीरियर पिट्यूटरी क्या करेगा, एक हार्मोन को रिलीज करेगा जिसका नेम है टी एस एच। इसका नेम क्या है, टी एस एच, इसकी फुल फॉर्म क्या है? थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ध्यान से सुनो, अब तक हमने क्या देखा, सुनो मेरी बात, बहुत इजी है। आपका हाइपोथैलेमस है, ठीक है, मैं शॉर्ट में बताती हूँ। आपका हाइपोथैलेमस है, आपका हाइपोथैलेमस क्या रिलीज करता है? टी आर एच को, ठीक है, thyroid releasing hormone. Thyroid releasing hormone के रिसेप्टर किसके पास प्रेजेंट होते हैं? पिट्यूटरी के पास, एंटीरियर पिट्यूटरी के पास, ठीक है, के पास क्या है? रिसेप्टर प्रेजेंट है टी आर एच के, ठीक है। तो जैसे ही एंटीरियर पिट्यूटरी पे थायराइड रिलीज, उनके रिसेप्टर पर टी आर एच आके बाइंड करेगा तो क्या होगा? एंटीरियर पिट्यूटरी क्या रिलीज करेगा? टी एस एच को, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन को रिलीज करेगा। इतनी बात समझ आई? एंटीरियर पिट्यूटरी ने क्या किया? थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन को रिलीज किया, ठीक है। अब आगे चलो मेरे साथ। अब देखो, हमें डिसीज को समझने से पहले हमें पहले हमें नॉर्मल कंडीशन को समझना होगा, नॉर्मली क्या होता है। तो देखो, अब ये जो टी एस एच है ये कहाँ एक्ट करेगा? ये thyroid gland में एक्ट करेगा। ये कहाँ एक्ट करेगा? thyroid gland में। तो हम thyroid gland को समझते हैं पहले। अब ध्यान से चलो, देखो ये क्या है? आपका thyroid gland है, ये दिख रहा है आपको thyroid gland, ये रीजन जो है, तो ये बटरफ्लाई शेप्ड का लग रहा है। तो thyroid gland जो होता है वो कैसा होता है? बटरफ्लाई शेप्ड का होता है, बटरफ्लाई शेप्ड। नेक में मिलता है, एंटीरियर नेक के पोर्शन में आपको फ्लैट शेप्ड का ये थायराइड हार्मोन मिलेगा, बटरफ्लाई शेप्ड का, फ्लैट होता है ये, ठीक है। तो अब इसे हम समझते हैं, तो चलो जरा मेरे साथ, मेरे साथ चलो तुम लोग। देखो अब हम पहले थायराइड हार्मोन को बना लें। देखना, थायराइड हार्मोन को बना रहे हैं हम लोग। इस टाइप का कुछ शेप का होता है थायराइड हार्मोन, ठीक है। अब देखो यहाँ पर इस थायराइड हार्मोन में ये फॉलिकल सेल्स होती हैं, इस टाइप से क्या होती हैं? फॉलिकल सेल्स होती हैं, क्यूबॉइडल सेल्स होती हैं, फॉलिकल सेल्स। मैं लिख दे रही हूँ, लेबलिंग करती जा रही हूँ मैं हाथ के हाथ। फॉलिक्यूलर सेल्स होती हैं, ठीक है। और इनके बीच में ये जो फ्लूइड प्रेजेंट है, इनके बीच में ये यहाँ पर ये फ्लूइड होता है, ठीक है, यहाँ पर, यहाँ पर फ्लूइड होता है जिसे हम बोलते हैं कोलॉइड।
इसे हम बोल रहे हैं कोलॉइड, ठीक है। देखो फॉलिकुलर सेल्स हैं और बीच में क्या भरा हुआ है, कोलॉइड भरा हुआ है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, अब और सेल्स भी होती हैं, वो हमें जानने की ज़रूरत नहीं, जैसे सी सेल्स हो, हो गई या और सेल्स हो गई, उनको हमें जानने की ज़रूरत नहीं है। तो फॉलिकुलर जो सेल्स होती हैं आपकी, तो टीएसएच क्या करता है, इन फॉलिकुलर सेल से बाइंड करता है। अभी देखो याद आया, टीएसएच रिलीज हुआ है, ठीक है। अब टीएसएच क्या करेगा, इन फॉलिकुलर सेल से बाइंड करेगा। टीएसएच के, टीएसएच क्या करेगा, देखो मैं यहाँ बना दे रही हूँ, ये टीएसएच क्या कर गया, इनसे बाइंड कर गया, ठीक है। टीएसएच क्या करता है, इन फॉलिकुलर सेल से बाइंड कर जाता है। अब क्या होता है, ध्यान से देखना, नेक्स्ट स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारी, हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, ध्यान से सुनो मेरी बात, हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, ठीक है। हम लोग डाइट में क्या लेते हैं, आयोडीन लेते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन से, मतलब हमने अपनी डाइट में आयोडीन ली और वो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में गया, तो ब्लड, ब्लड क्या करता है, इस आयोडीन को एब्जॉर्व कर लेता है। ब्लड क्या कर लेता है, इस आयोडीन को एब्जॉर्व कर लेता है in the form of iodide, iodide. तो ब्लड में क्या है हमारे पास, आयोडाइड। हमने डाइट में आयोडीन ली, स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंची, स्मॉल इंटेस्टाइन से जब वो ब्लड में जाएगी तो किस फॉर्म में जाएगी, आयोडाइड फॉर्म में जाएगी, ठीक है। अब क्या होता है कि, सुनना मेरी बात, क्या होता है कि जो हमारी सेल्स होती हैं, फॉलिकुलर सेल्स होती हैं, वो क्या करेंगी, इस आयोडाइड को लेंगी। फॉलिकुलर सेल्स क्या करेंगी, इस आयोडाइड को लेंगी, ठीक है, आयोडाइड को लेंगी। और जैसे कि फॉलिकुलर सेल्स में आयोडाइड गया और फॉलिकुलर सेल से कहाँ जाएगा, इस कोलॉइड में आयोडाइड जाएगा। फॉलिकुलर सेल से आयोडाइड कहाँ जाएगा, कोलॉइड में जाएगा। आयोडाइड से, ध्यान से सुनो मेरी बात, देखो कंफ्यूज मत हो। देखो ब्लड स्ट्रीम में, ये हमारी ब्लड स्ट्रीम है, मैं रेड कलर में बनाती हूँ, सुनो मेरी बात, ये मेरी ब्लड स्ट्रीम है, यहाँ पर अब क्या है, आयोडाइड है, आयोडाइड, ठीक है। अब ये आयोडाइड ब्लड, ब्लड स्ट्रीम से, देखो फॉलिकुलर सेल ऐसे ब्लड, ब्लड के चारों तरफ होती हैं, ये फॉलिकुलर सेल्स हैं, ये घेरे रहती हैं। ब्लड सेल्स क्या है, फॉलिकुलर सेल को आगे चारों तरफ होती हैं, ठीक है। तो अब क्या है, आयोडाइड जो है फॉलिकुलर सेल्स के पास जाएगा, सुनना मेरी बात, आयोडाइड जो है फॉलिकुलर सेल्स के पास गया, ठीक है। कैसे जाता है, देखो मैं बना के दिखाती हूँ। जैसे ये फॉलिकुलर सेल है, सुनना मेरे बच्चों, देखो समझ आएगा, बस सुनो तुम लोग मेरी। जैसे ये हमारी क्या है, फॉलिकुलर सेल है, फॉलिकुलर सेल पे क्या होते हैं, सोडियम सोडियम आयोडाइड सिम्पोर्टर होते हैं, सोडियम आयोडाइड सिम्पोर्टर होते हैं, जो क्या करते हैं, इस आयोडाइड को, आयोडाइड क्या है, यहाँ पर आ जाती है फॉलिकुलर सेल में। आयोडाइड क्या हो गई, फॉलिकुलर सेल में आ जाती है by an active transport against the concentration gradient. Follicular cells क्या होती हैं, आयोडाइड को ले लेती हैं, ठीक है। सिम्पोर्टर की हेल्प से against the concentration gradient iodide क्या है, फॉलिकुलर सेल में आ गई। ये आपकी क्या है, फॉलिकुलर सेल, पेन नहीं दिखता, ये है फॉलिकुलर सेल। ये बात समझ आई, आ जाएगा सब समझ में, रुको, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, ये कोलॉइड है, यहाँ पर क्या है, ये कोलॉइड है आपका, ये यहाँ पर कोलॉइड है, ठीक है। तो कोलॉइड में अब ये आयोडाइड जाएगा, तो ये आयोडाइड कैसे जाता है, एक ट्रांसपोर्टर होता है इसके लिए, के लिए एक ट्रांसपोर्टर प्रेजेंट है, एक ट्रांसपोर्टर प्रेजेंट होता है जिसे हम बोलते हैं पेंड्रिन। ये क्या है, ट्रांसपोर्टर, पेंड्रिन। अब ये पेंड्रिन क्या करता है, आयोडाइड जो है कोलॉइड में ट्रांसफर करता है। ये आयोडाइड कैसे जाएगा, ट्रांसपोर्टर की हेल्प से जाएगा। पेंड्रिन एक ट्रांसपोर्टर है जो कि कोलॉइड में जाएगा आयोडाइड, मतलब कोलॉइड में आयोडाइड कैसे जाएगा, पेंड्रिन की हेल्प से, जो कि एक ट्रांसपोर्टर है, ठीक है। अब कोलॉइड में क्या पहुंच गया आपका, आयोडाइड पहुंच गया। कोलॉइड में बेसिकली क्या पहुंच गया आपका, आयोडाइड, ठीक है। अब आयोडाइड को आयोडीन में कन्वर्ट करना है, आपका आयोडाइड है, इसे कन्वर्ट करना है आयोडीन में, ठीक है। इसके लिए एक एंजाइम होता है टीपीओ, टीपीओ, टीपीओ की फुल फॉर्म क्या है, thyroid peroxidase, thyroid peroxidase, ठीक है। अब ध्यान से सुनो मेरी बात, फॉलिकल सेल्स जो होती हैं, सुनना मेरी बात, फॉलिकल सेल्स जो हैं एक प्रोटीन को रिलीज करती हैं। फॉलिकल सेल्स क्या करती हैं, एक प्रोटीन होता है थायरोग्लोबुलिन, टीजी, क्या नाम बताया मैंने, टीजी, टीजी को रिलीज करता है। कौन रिलीज करता है, फॉलिकुलर सेल्स। मैं यहाँ बनाती हूँ, देखो यहाँ बनाती हूँ, जैसे कि फॉलिकुलर सेल्स क्या करेंगे, एक प्रोटीन को रिलीज करेंगे जिसका नाम है टीजी। ये क्या है, टीजी, मैं लिख दे रही हूँ, थायरोग्लोबुलिन, क्या है ये, टीजी, इसका शॉर्ट फॉर्म है टीजी। और ये क्या है, टीपीओ। तो सुनो मेरी बात, ये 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 कहाँ से आया थायरोग्लोबुलिन, फॉलिकुलर सेल्स जो है रिलीज करती हैं थायरोग्लोबुलिन को, जो कि क्या है, एक प्रोटीन है थायरोग्लोबुलिन, ठीक है। ये क्या होता है, रिच होता है, टायरोसिन रिच होता है। किसमें रिच होता है, टायरोसिन रिच।
टायरोसिन रिच होता है ये, ठीक है, थायरोग्लोबुलिन। अब ध्यान से सुनना मेरी बात, समझ आएगा, कोरिलेट कर पाओगे। सुनो मेरी पहले बात, क्या होता है कि टीपीओ ने क्या किया, आयोडाइड को कन्वर्ट किया आयोडीन में, ठीक है। टीपीओ एक और काम करता है, टीपीओ क्या करता है, ये जो आपके यहाँ पर, ये सपोज करो यहाँ पर क्या है, आयोडीन है, ये क्या है आपके, आयोडीन है, ये आयोडीन, ये क्या है, टायरोसिन है, नॉट आयोडीन, टायरोसिन, ठीक है, टायरोसिन है ये थायरोग्लोबुलिन प्रोटीन पे, क्योंकि प्रोटीन अमाइनो एसिड की होगी तो थायरोग्लोबुलिन पे क्या है, टायरोसिन के अमाइनो एसिड रेसिड्यू है। अब क्या करता है टीपीओ, क्या करता है, आयोडीन को इनसे बाइंड करा देता है। टीपीओ क्या करता है, आयोडीन को इनसे बाइंड करा देता है। टीपीओ क्या करता है, इसको लोड कराने का काम करता है। बात समझ आई मेरी? टीपीओ क्या करेगा, प्लेस कर देगा आयोडीन को टायरोसिन पर, टायरोसिन अमाइनो एसिड पर क्या हो जाएगा, आयोडीन आके बैठ जाएगा। अगर सिंगल अमाइन, सिंगल आयोडीन है, अगर सिंगल आयोडीन है तो हम बोलेंगे मोनो आयोडो टायरोसिन। हम क्या बोलेंगे, मोनो आयोडो टायरोसिन, ठीक है। अगर दो हैं, अगर एक टायरोसिन पे दो आयोडीन बैठे हैं तो हम बोलते हैं डाई आयोडो टायरोसिन। मेरे साथ समझो क्या क्या कहा मैंने अब तक, सुनो देखो समझ आएगा, बहुत ईजी है, इसमें कुछ नहीं है। आपका हाइपोथैलेमस है, उसने क्या रिलीज किया, देखो कैसे याद रखोगे, टी आर के बाद एस आता है ना, तो पहले आर आएगा, तो मतलब टी आर एच रिलीज हुआ, थायराइड रिलीजिंग हार्मोन हाइपोथैलेमस ने रिलीज किया। थायराइड रिलीजिंग हार्मोन के रिसेप्टर प्रेजेंट है एंटीरियर पिट्यूटरी पे। थायराइड रिलीजिंग हार्मोन जो है बाइंड कर जाएगा एंटीरियर पिट्यूटरी के रिसेप्टर से, और क्या एंटीरियर पिट्यूटरी क्या रिलीज करेगा, एस वाला, T S H, thyroid stimulating hormone को, ठीक है। अब टी एस एच जो है thyroid gland पे काम करता है, नाम ही है थायराइड, तो thyroid gland पे काम करेगा। तो अब thyroid gland पे चलते हैं हम लोग। thyroid gland कैसा होता है, एक बटरफ्लाई शेप्ड का होता है, एंटीरियर नेक में प्रेजेंट रहता है, ठीक है। मैंने आपको दिखाया भी इसका स्ट्रक्चर। इसमें क्या होते हैं thyroid gland में, यहाँ पर कुछ फॉलिक्यूलर सेल्स होती हैं, क्यूबॉइडल शेप की होती हैं फॉलिक्यूलर सेल्स। फॉलिक्यूलर सेल्स के बीच में क्या प्रेजेंट होता है, कोलॉइड। क्या प्रेजेंट होता है, फॉलिक्यूलर के ल्यूमन को क्या बोलते हैं हम, कोलॉइड, ठीक है। फॉलिक्यूलर सेल्स जो होती हैं वो क्या रिलीज करती हैं, एक प्रोटीन को रिलीज करती हैं जिसे हम बोलते हैं थायरोग्लोबुलिन, थायरोग्लोबुलिन टीजी, ठीक है। देखो यहाँ समझ आएगा, ये ये क्या है आपकी फॉलिकुलर सेल्स हैं, ये क्या है आपकी फॉलिकुलर सेल्स, फॉलिकुलर।
ठीक है। फॉलिकुलर सेल क्या रिलीज करती है, एक प्रोटीन होता है थायरोग्लोबुलिन जो कि कंटेन करता है टायरोसिन अमाइनो एसिड को, ठीक है। क्या कंटेन करता है, टायरोसिन अमाइनो एसिड को कंटेन करता है। फॉलिकुलर सेल ने इस प्रोटीन को रिलीज किया कोलॉइड में। इतनी बात समझ आई। अब क्या होता है कि हमारे, हम लोग अपनी डाइट में आयोडीन लेते हैं, लेकिन जब वो स्मॉल इंटेस्टाइन से ब्लड में पहुंचता है तो किस फॉर्म में पहुंचता है, आयोडाइड की फॉर्म में पहुंचता है, ठीक है। अब ये जो आयोडाइड है, क्या फॉलिकुलर सेल क्या करती है, सिम्पोर्टर की हेल्प से, सोडियम आयोडाइड सिम्पोर्टर की हेल्प से आयोडाइड को अपने फॉलिकुलर सेल में लेती हैं और फॉलिकुलर सेल से कोलॉइड में जाता है with the help of transporter pendrin. Pendrin की हेल्प से क्या होता है, कोलॉइड में ये ट्रांस आयोडाइड पहुंच गया, ठीक है। इतनी बात समझ आई। अब क्या होता है कि टीपीओ एक एंजाइम है, टीपीओ थायराइड परऑक्सीडेज। टीपीओ क्या है, एक एंजाइम है थायराइड परऑक्सीडेज। ये क्या करता है, आयोडाइड को कन्वर्ट करेगा आयोडीन में। कोलॉइड में क्या है, आयोडाइड है, तो आयोडाइड को आयोडीन में कौन कन्वर्ट करेगा, टीपीओ। टीपीओ का एक और काम है, वो क्या करेगा, आयोडीन कन्वर्ट हो गया, मतलब आयोडाइड कन्वर्ट हो गया आयोडीन में, आयोडीन हो गया। अब हमारे पास क्या है, कोलॉइड में आयोडीन है प्लस क्या है, थायरोग्लोबुलिन टीजी, ठीक है। तो टीपीओ क्या करेगा, आयोडीन को टायरोसिन अमाइनो एसिड पर प्लेस कर देगा। क्या करेगा टीपीओ, वो ये आपका क्या है, ये आपका क्या है, थायरोग्लोबुलिन प्रोटीन है, यहाँ पर टायरोसिन के रेसिड्यूज हैं। ये क्या है, टायरोसिन के अमाइनो एसिड रेसिड्यूज है। ये क्या है आपके टायरोसिन, ठीक है। अब देखो टीपीओ क्या करेगा, उसका दूसरा काम क्या है, वो आयोडीन को यहाँ पर क्या कर देगा, प्लेस कर देगा। आयोडीन को क्या कर देगा, प्लेस कर देगा। अगर एक सिंगल अमाइनो एसिड है, अगर एक सिंगल आयोडाइड है, अगर एक सिंगल आयोडीन है, तो आप उसे बोलेंगे mono, mono iodo tyrosine, mono iodo tyrosine. अगर दो हैं तो क्या बोलेंगे, di iodo, di iodo tyrosine. बात समझ आई इतनी? आई होप इतनी बात तो समझ आई होगी, बहुत इजी है, ठीक है। अब आगे चलो मेरे साथ। देखो अगर, अगर देखो इसे मैं लिख रही हूँ शॉर्ट में डी आई टी, डाई आयोडोटायरोसिन को डी आई टी और मोनो आयोडोटायरोसिन को लिख रही हूँ मैं एम आई टी, ठीक है। तो अगर M I T plus D I T मिल रहे हैं तो बनाते हैं टी थ्री, मीन्स एक और दो, मतलब एक तरफ एक आयोडीन है, ठीक है, और दूसरी तरफ दो हैं, तो मिलके कितने बनाएंगे, तीन आयोडीन। तो इसे हम बोलेंगे T three, tri iodothyronine. T three को क्या बोलेंगे, टी थ्री को क्या बोलेंगे, ट्राई आयोडो थायरोनिन, थायरोनिन, ठीक है। दोबारा लिख देती हूँ, आई अगर दो डी I T, अगर दो, दो और दो चार, दो आयोडीन और दो आयोडीन मिलके क्या बनाएंगे, टी फोर। दो आयोडीन और दो आयोडीन मिलके क्या बनाएंगे, टी फोर, जिसे हम बोलते हैं टी फोर को क्या बोलते हैं हम, दो नाम होते हैं, या तो आप बोल सकते हो टेट्रा आयोडो थायरोनिन, या फिर टी फोर को एक और नाम से जाना जाता है और थायरोक्सिन। थायरोक्सिन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है थायरोक्सिन टी थ्री को बोलते हैं या टी फोर को, आप क्या कहेंगे, टी फोर को, थायरोक्सिन। इतनी बात समझ आई। अगर एक आयोडीन और दो आयोडीन को मिला के हम बोलेंगे टी थ्री, दो और दो को मिला के बोलेंगे टी फोर, ठीक है, चार मिल रहे हैं ऑब्वियसली, तो टी फोर, टेट्रा आयोडोथायोनिन और थायरोक्सिन, ठीक है। ये क्या होते हैं, ये मेन होते हैं थायराइड हार्मोन्स। ये क्या होते हैं, मेन होते हैं। टी थ्री और टी फोर क्या है, ये मेन है हमारे थायराइड हार्मोन। बस इतना समझ लो, ये अब टी थ्री और टी फोर आ गए आपके पास, ठीक है। अब ध्यान से समझना, अब, अब हम चलते हैं डिसीज की तरफ कि क्या होता है एक्चुअल में। देखो सुनना मेरी बात, अब डिसीज में एक्चुअल में होता क्या है, क्या होता है कि आपका जो आपकी होशोमो-, HASHIMOTO DISEASE होती है उसमें क्या होता है कि एंटी, जैसे सपोज करो कोई इंटरनल इंजरी हुई, सपोज करो कि कोई क्या हुआ, इंटरनल इंजरी हुआ, ठीक है। इंटरनल इंजरी के चक्कर में क्या होता है कि ये जो टीपीओ, टीपीओ और टीजी हैं, ये बी सेल्स या आपके जो इम्यून सेल्स होते हैं उनके कांटेक्ट में आ जाते हैं। थायरॉइड, थायरॉइड, थायराइड पेरोक्सीडेज और थायरो, थायरो, थायरोग्लोबुलिन, ये क्या होते हैं, उनके कांटेक्ट में आ जाते हैं। जैसे ही उनके कॉन-, ध्यान से सुनना मेरी बात, जैसे ही उनके कांटेक्ट में आते हैं, देखो आपकी ये फॉलिकुलर सेल थी, ध्यान से सुनो मेरी बात, ये आपकी क्या थी, फॉलिकुलर सेल है, ये क्या है आपकी फॉलिकुलर सेल। और जो आपका ब्लड है, जो आपका ब्लड है वो यहाँ इनके बाहर की तरफ है, मतलब अंदर कोलॉइड में, कोलॉइड में टीपीओ और टीजी हैं। टीजी और टीपी कभी भी कांटेक्ट में नहीं आए थे ब्लड सेल के, ठीक है। लेकिन इंटरनल इंजरी हुई तो इम्यून सेल्स के कांटेक्ट में आ गए टीजी और टीपीओ। तो टीजी और टीपीओ जब कांटेक्ट में आते हैं तो इनके अगेंस्ट क्या बनने लग जाती है, एंटीबॉडी बनने लग जाती है। भाई इम्यून सेल्स क्या करेंगी, एंटीबॉडी बनाएंगी इनके अगेंस्ट। तो टीजी और टीपीओ के अगेंस्ट क्या बनने लग गई, एंटीबॉडी बनने लग गई। अब ध्यान से सुनो मेरी बात, टीजी और टीपीओ के अगेंस्ट क्या बनने लग गई, एंटीबॉडी बनने लग गई। तो आपका जो हाइपोथैलेमस है, जो आपका हाइपोथैलेमस है वो टीआरएच रिलीज कर रहा है।
और एंटीरियर पिट्यूटरी क्या रिलीज कर रही है, टीएसएच। टीएसएच को वो रिलीज कर रही है और वो क्या कर रही है, टी थ्री का प्रोडक्शन बढ़वा रही है। वो कह रही है टी थ्री का प्रोडक्शन हो, लेकिन आपके जो, जो इम्यून सिस्टम है वो क्या बना रहे हैं, वो टीजी और टीपीओ को क्या कर रहे हैं, डिस्ट्रक्ट कर रहे हैं। वो टीजी और टीपीओ को क्या कर रहे हैं, डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। एंटीबॉडीज क्या कर रही हैं, टीजीओ और टीपीओ को डिस्ट्रॉय कर रही हैं। तो अब जब टीजी और टीपीओ नहीं होंगे तो क्या टी थ्री टी फोर बनेगा? आप मुझे बताइए, जब टीजी एंड टीपीओ नहीं होंगे तो क्या टी थ्री और टी फोर बनेगा? नहीं बनेगा। और जब टी थ्री टी फोर नहीं बनेगा तो आपकी सेल्स, देखो जब टी थ्री टी फोर की कम कंसंट्रेशन है तो सेल क्या करेगी, सिग्नल देगी। सेल क्या करेगी, नेगेटिव फीडबैक देगी कि भाई टीआरएच बढ़ाओ, भाई मैं कम हूँ। टी थ्री क्या करेगा, टी थ्री और टी फोर क्या करेंगे, टी थ्री क्या करेगी, टीआरएच से कहेगी हाइपोथैलेमस में और एंटीरियर पिट्यूटरी में सिग्नल भेजेगी, भाई नेगेटिव फीडबैक देगी कि आप और ज़्यादा रिलीज करो हार्मोन। लेकिन T R H, T S, T R H और टी एस एच क्या कहेंगे, भाई हम तो बहुत ज़्यादा से ज़्यादा रिलीज कर रहे हैं। लेकिन टी थ्री कहेगा मैं तो बन ही नहीं रहा हूँ। क्यों नहीं बन रहा हूँ? क्योंकि ऑलरेडी एंटीबॉडीज जो हैं टी जी और टी पी ओ को क्या कर रही हैं, डिस्ट्रॉय कर रही हैं। बात समझ आई मेरी? तो क्या होता है HASHIMOTO DISEASE में, आपकी एंटी टीजी एंटीबॉडी बनती हैं। सुनना इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। आपकी HASHIMOTO DISEASE में एंटी टीपीओ एंटीबॉडी बनती हैं, ठीक है। और आपके HASHIMOTO DISEASE में क्या रहता है, लो कंसंट्रेशन रहती है टी थ्री की। टी थ्री की क्या है, लो कंसंट्रेशन है। वहीं पर आपका क्या रहता है, लेकिन टी सी, टी एस एच की कंसंट्रेशन क्या, कैसी रहती है, हाई रहती है। टी एस एच की कंसंट्रेशन क्या है, हाई है। भाई टी एस एच तो अपने आप को पूरा कर रहा है, लेकिन टी थ्री क्या है, बन ही नहीं पा रहा है। क्यों? क्योंकि एंटीबॉडी बन गई है टी जी और टी पी ओ की, ठीक है। और कैसा फीडबैक चलता है, इसे हम बोल, ये पॉजिटिव फीडबैक होगा बेटा, यहाँ पर होगा पॉजिटिव फीडबैक। अपने आप की कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए कहेगा। टी थ्री क्या कहेगा, भैया कंसंट्रेशन को इंक्रीज करो ना कि डिक्रीज करो। जब कंसंट्रेशन इंक्रीज की बात आएगी तो हम क्या कहेंगे कि कंसंट्रेशन इंक्रीज करो, तो पॉजिटिव फीडबैक चलेगा। इस तरीके के फीडबैक को क्या बोलते हैं, पॉजिटिव फीडबैक। मैं अब गलत बोल गई थी। टी थ्री की देखो, सुनो मेरी बात दोबारा सुनो। टी थ्री की कंसंट्रेशन कम है तो टी थ्री क्या कहेगा, भैया उसकी कंसंट्रेशन बढ़वाएगा। टी आर एच की कहेगा टी आर एच अपनी कंसंट्रेशन को बढ़ाओ, टी एस एच अपनी कंसंट्रेशन को बढ़ाओ। तो इस टाइप के फीडबैक को हम बोलते हैं पॉजिटिव फीडबैक। नेगेटिव फीडबैक में क्या होता है, वो उनकी कंसंट्रेशन को कम करवाता, टी आर एच से कहता कि तुम अपनी कंसंट्रेशन को कम करो। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, पॉजिटिव फीडबैक होता है। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, देखो दोबा-, दोबारा ध्यान से सुनो, अच्छे से समझ आएगा। हम लोग पूरा समराइज करते हैं हमने क्या बोला।
देखो आपके हाइपोथैलेमस होता है, ठीक है, और एंटीरियर पिट्यूटरी होती है। न्यूरोसिक्रेटिंग सेल्स क्या करती हैं, टी आर एच को रिलीज करती हैं, थायराइड रिलीजिंग हार्मोन को। टी एस, टी आर एच जो है बाइंड करते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी से और टी एस एच को रिलीज करते हैं, ठीक है। अब थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज हो गया, अब ये किस पे, थायराइड पे वर्क करेगा, ठीक है। अब थायराइड जो है, थायराइड में फॉलिकुलर सेल्स होते हैं, ठीक है, क्यूबॉइडल शेप के होते हैं, फॉलिकुलर सेल्स होते हैं। उन फॉलिकुलर सेल के बीच में, जैसे ये फॉलिकुलर सेल है, ठीक है, ये फॉलिकुलर सेल है, ठीक है, अब इसके बीच में जो ये फिल होगा ना, ये जो फिल होगा इसे हम बोलते हैं ल्यूमन ऑफ फॉलिकुलर सेल्स, या फिर आप बोल सकते हैं कोलॉइड। क्या बोलते हैं, कोलॉइड। ये क्या है, कोलॉइड, ठीक है, कोलॉइड होता है। तो अब ध्यान से सुनना, फॉलिकुलर सेल्स क्या रिलीज करते हैं, एक प्रोटीन को, थायरोग्लोबुलिन को, ठीक है। और आपके जो कहाँ कहाँ आएगा वो प्रोटीन, ये प्रोटीन आ गया आपका, ये प्रोटीन है आपका थायरोग्लोबुलिन, जो कि कोलॉइड में आ गया, ठीक है। अब क्या होगा कि आयो, देखो हम अपनी डाइट में क्या लेते हैं, आयोडीन, लेकिन जब वो ब्लड स्ट्रीम में पहुंचता है तो किस फॉर्म में पहुंचता है, आयोडाइड फॉर्म में। तो आयोडाइड से आयोडीन बनना है, आयोडाइड से आयोडीन बनना है, तो उसमें कौन रोल प्ले करता है, टीपीओ, थायराइड परऑक्सीडेज, ठीक है। पहला टीपीओ का रोल होता है कि वो कन्वर्ट करवाता है आयोडाइड को आयोडीन में। आयोडीन जो है, आयो, जो आयोड, सुनो मेरी बात, आयोडाइड जो है पहले फॉलिकुलर सेल में जाएगा, ठीक है, सोडियम आयोडाइड सिम्पोर्टर के थ्रू फॉलिकुलर सेल से कहाँ जाएगा, कोलॉइड में आयोडाइड जाएगा, फॉलिकुलर सेल से कोलॉइड में जाएगा with the help of pendrin, एक ट्रांसपोर्टर है। आयोडाइड आ गया यहाँ पर। अब एक प्रोटीन होती है टीपीओ, थायराइड परऑक्सीडेज, ठीक है, ये क्या करेगी, कन्वर्ट कराएगी आयोडाइड को आयोडीन में। तो कोलॉइड में क्या हो गया आपका, आयोडीन हो गया और टीजी प्रोटीन हो गई, ठीक है। अब क्या होगा, थायरोग्लोबुलिन हो गई। अब क्या होगा, टीपीओ एक और काम करेगा, भैया खाली बैठा ही है, वो क्या करेगा कि वो इस, इस आयोडीन को, इस आयोडीन को थायरोग्लोबुलिन में टायरोसिन अमाइनो एसिड्स होते हैं, तो इस आयोडीन को थायरो, टायरोसिन अमाइनो एसिड पर प्लेस कर देगा। तो अगर अगर एक अमाइनो एसिड प्लेस किया है तो हम बोलते हैं मोनो आयोडोटायरोसिन, अगर दो अमाइनो एसिड प्लेस किए हैं तो हम बोलते हैं डाई आयोडोटायरोसिन। एक आयोडीन और दो आयोडीन मिलके बनाते हैं टी थ्री, क्या बनाते हैं, टी थ्री, जिसे हम बोलते हैं ट्राई आयोडोथायरोनिन। और दो और दो मिलके बनाते हैं टी फोर, जिसे बोलते हैं हम थायरोक्सिन या फिर टेट्रा आयोडोथायरोनिन, ठीक है। इतना समझ आ गया। अच्छा, इतना ही बेसिक समझना था, अब इसके आगे चलो।
अब टी थ्री टी फोर क्या हो गए आपके थायराइड हार्मोन्स हो गए। अब ये क्या है, इनको हम लोग बोलते हैं टी थ्री और टी फोर को मिला के थायराइड हार्मोन, ठीक है। तो मैं बस जनरल नॉलेज के लिए बता दे रही हूँ, जो टी थ्री होता है वो ट्वेंटी परसेंट होता है और जो टी फोर होता है वो एटी परसेंट होता है। जो थायराइड से जो हार्मोन टी थ्री कितना रिलीज होता है, अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी परसेंट और टी फोर एटी परसेंट, ठीक है। लेकिन जो मेन हार्मोन माना जाता है वो माना जाता है T three. T three is considered the active form of thyroid hormone. T three को क्या माना जाता है, एक्टिव फॉर्म माना जाता है थायराइड हार्मोन की, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब हम बात करते हैं कि अगर HASHIMOTO DISEASE कैसे होती है। तो देखो, अगर कोई इंटरनल इंजरी हो गई तो कभी सेल ने टीजी और टीपीओ से कभी या कभी ब्लड सेल्स कभी इम्यून सेल्स मिली ही नहीं है। जैसे बी सेल सोचिए, बी सेल को पता ही नहीं है टीजी टीपीओ है जैसा कुछ। अब कोई इंटरनल इंजरी हो गई, अगर इम्यून सेल के कॉन्टेक्ट में टीजी टीपीओ आ गए, भाई क्या है ये प्रोटीन है ना, थायराइड टीपीओ क्या है, परऑक्सीडेज एक एंजाइम है तो एक प्रोटीन है, टीजी क्या है, थायरो थायरोग्लोबिन, तो क्या है ये एक प्रोटीन है, तो ये प्रोटीन्स हैं, तो इनके अगेंस्ट क्या बनेगी, एंटीबॉडी बनेगी। अब क्या हो रहा है, आपके ध्यान सुनेगा कि आपके टीआरएच रिलीज हो रहा है, टीआरएच क्या हो रहा है, रिलीज हो रहा है, टीएसएच रिलीज हो रहा है, लेकिन टी थ्री नहीं बन पा रहा। क्यों नहीं बन पा रहा? क्योंकि टीजीओ और टी टीजी और टीपीओ के लिए क्या आ गई हैं, एंटीबॉडीज आ गई हैं। टीजी और टीपीओ नहीं है तो क्या थ्री टी थ्री और टी फोर बन पाएंगे? टी थ्री टी फोर नहीं, टी, टी थ्री और टी फोर नहीं बन पाएंगे। तो टी थ्री क्या कहेगा भैया, वो हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी से कहेगा अपनी कंसंट्रेशन बढ़ाओ, मैं कम हूँ। लेकिन टीआरएच और टी एस टीआरएच और टीएसएच क्या कहेंगे, भैया हम तो ऑलरेडी दे रहे हैं। तो टी थ्री क्या कर रहा है, पॉजिटिव फीडबैक दे रहा है। वो क्या करवा रहा है, कंसंट्रेशन बढ़वाने के लिए कह रहा है। अगर कंसंट्रेशन कम करने के लिए कहता तो हम कहते हैं नेगेटिव फीडबैक है। वो क्या कह रहा है, उसकी कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए कह रहा है। लेकिन क्या हो रहा है, ऑलरेडी वो उनकी कंसंट्रेशन बढ़ा रहे हैं, लेकिन क्या है, टीजी और टीपीओ के अगेंस्ट क्या बनी हुई है, एंटीबॉडीज बनी हुई हैं। इतनी बात समझ आई? ठीक है, आई होप इतना पार्ट क्लियर हुआ होगा। तो HASHIMOTO DISEASE को हम एक और नेम से जानते हैं, जिसे हम बोलते हैं hypothyroidism. हाइपोथायरो, ठीक है, हाशिमोटो को इस नेम से भी हम लोग जानते हैं, जहां पर टी थ्री की कंसंट्रेशन क्या होती है, कम होती है। ठीक है, आई होप गाइस इतना पार्ट तो आप लोगों को समझ आया होगा। अगर कहीं भी कोई भी दिक्कत हो, कहीं भी कोई भी दिक्कत हो, आप मुझे दोबारा बोलना कमेंट बॉक्स में, अगर आपको नहीं समझ आया हो कि कैसे HASHIMOTO DISEASE होती है।
तो मैं दोबारा समझाने की कोशिश करूंगी। अगर लेकिन ये पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और मुझे प्लीज़ बताना कमेंट बॉक्स में कि तुम लोगों को समझ आया या नहीं आया। अगर नहीं आया होगा तो देखो मैं एक तो दोबारा समझाने की कोशिश करूँगी किसी और वीडियो के थ्रू, अगर आ गया होगा तो मैं कोशिश करूँगी जल्दी से जल्दी grave disease, जो नेक्स्ट डिसीज़ होगी हमारी वो होगी ग्रेव्स डिसीज़, जिसे हम हाइपर थायरॉयडिज्म भी बोलते हैं, उसको लेके आऊँगी मैं जल्दी से जल्दी, ठीक है। अगर ये जो मटेरियल है, मैं gyannvarsha, हमारा टेलीग्राम पर एक चैनल है gyannvarsha नेम से, आपने अगर वो ज्वाइन नहीं कर रखा तो आप वो ज्वाइन कर लीजिए। मैं ये सारा मटेरियल जितना भी पढ़ाती हूँ मैं वहाँ अपलोड कर देती हूँ पीडीएफ फॉर्म में। तो ये मैं वीडियो वहाँ, ये वीडियो का लिंक तो देती ही हूँ मैं, एज वेल एज ये पीडीएफ भी वहाँ शेयर कर दूँगी। अगर कोई डाउट हो तो पहले तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताना। अगर कोई कुछ मतलब होता है ना कि कुछ बच्चों को पर्सनल ईमेल्स होते हैं कि कैसे प्रिपरेशन है, या जो भी डाउट हो तो आप मुझे gyanvarshaquery@gmail.com पर मेल करके पूछ सकते हैं। ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। Thank you.